Welcome to unlimited education दोस्तों, मैं हूं अभिजीत कुमार और आप लोगों को बताने जा रहा हूं RRB ALP paper 2 का जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है 21 जनवरी से। आप सभी लोगों को पता है कि उसका नोटिफिकेशन आ चुका है और एग्ज़ाम का सेंटर भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है। मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि काफ़ी लोग कमेंट करते थे कि सर एग्ज़ाम का सेंटर का सिटी दिखाई दे रहा है, सेंटर नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये आपको पता चल जाएगा। और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आता था वो ये आता था कि सर एग्ज़ाम का सेंटर कहाँ पे देगा, मतलब अगर मैंने हैदराबाद आंध्र प्रदेश में अप्लाई किया हुआ है, वहाँ के किसी बोर्ड में सिकंदराबाद में अप्लाई किया हुआ है, तो मेरा सेंटर जो है सो पंजाब में देगा या पटना में देगा या वहाँ पे देगा, मतलब जहाँ पे जिस बोर्ड में आपने अप्लाई किया उस बोर्ड में देगा या मेरा होम डिस्ट्रिक्ट में देगा। तो ये भी काफ़ी बड़ा कन्फ्यूजन था। और इतना ही नहीं, आप लोग लेट मत करना, क्योंकि जानते ही हो कि सब लोग एग्ज़ाम देते हैं तो टिकट विकट का फिर प्रॉब्लम आप लोगों को ही हो जाएगा। तो आप लोग जल्दी जल्दी देखो और अपना अपना टिकट आप लोग बुक कर लेना, ठीक है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात और कि फिर से कुछ लोगों को लगता है कि अगर मैंने आरआरबी अहमदाबाद भरा है तो आरआरबी अहमदाबाद से ही मेरा एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, ऐसा नहीं है। मैं बार बार बताता हूँ, रेलवे सेंट्रलाइज्ड है, किसी भी बोर्ड से आप भरे हुए हो डजेंट मैटर, किसी भी बोर्ड के लिंक से जो है सो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि मान लो फिर से मैं आपको चंडीगढ़ खोल करके दिखाता हूँ। यहाँ पे क्या है कि मैंने खोला चंडीगढ़, आपने अप्लाई किया सिकंदराबाद, आपने अप्लाई किया मालदा, आपने अप्लाई किया पटना, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कहीं से भी डाउनलोड कर लो क्योंकि लिंक सेम रहता है। अब जैसे कि यहाँ पे जैसे ही देखो यहाँ पे 9 तारीख का है, आपको आ चुका है ये कि इस पे क्लिक करोगे तो आपको सारा चीज़ बता देगा कि Exam City बता देगा और आपको किस डेट का, चूँकि 21 तारीख, 22 तारीख, 23 तारीख को एग्जाम है तो किस डेट में आपका एग्जाम पड़ा है और किस शिफ्ट में पड़ा है और किस सिटी में पड़ा है, ताकि आप लोग जो है सो उस हिसाब से मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाओ और टिकट विकट बना लो अपना ट्रेन का, फ्लाइट का, जिसको जिससे बनाना है, ठीक है। तो जैसे ही इस पर आप क्लिक करोगे तो आप लोग का इस तरह का पेज खुल जाएगा, देख रहे हो ना। यहाँ पे आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना डेट ऑफ बर्थ जो भी है आपका पासवर्ड वगैरह, मंथ ईयर डालना है और यहाँ पे आपको ये कैप्चा डालना है। और जैसे ही ये डालोगे तो आपका देखो यहाँ पे मैंने लॉगिन किया हुआ है, ये खुलेगा। और यहाँ पे आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करो कि इस इंसान का, जैसे कि ये बिहार का है लेकिन इसका एग्जाम का सेंटर देखो कहाँ पे दिया हुआ है, चिरला आंध्र प्रदेश, ठीक है। इसका एग्जाम का ट्रेड मैकेनिकल था, शिफ्ट 2 है, एग्जाम इसका 23 जनवरी को है। अब आप ही समझ जाओ कि इसको बिहार से आंध्र प्रदेश जाना पड़ेगा, तो अगर ये आज डाउनलोड करता है अपना सेंटर देख लेता है तो ये टिकट कर सकता है। ये अगर सोचेगा कि मैं 16 तारीख को देखूंगा, 17 तारीख को देखूंगा, तो फिर प्रॉब्लम इसी को होगा। तो इसीलिए आप लोग डिले मत करना, जो करना है जल्दी जल्दी करो, ठीक है। तो चलो आज के लिए इतना ही, फिर बात करते हैं किसी और वीडियो में। आप लोग बस तैयारी करते रहो। Bye, thank you.